हाई फ्रेंट्स बीटे गाइड में आपका स्वागत है और आज मैं अपने नाइट का जो रूटीन है वो मैं आपको शेयर करना चाहती हूं तो मैं किसी भी कंपनी का ख्लैंजिंग मिलक लेती हूं और उसको थोड़ा सा लेके ज्यादा नहीं लेना है थोड़ा सा लेना है पूरे फेस पर लगाना है इससे क्या होता है कि अपना जो डस्ट होता है जो पोस्ट के अंदर जो अपना डस्ट जमा हो जाता है और वो निकल नहीं पाता है और उसके कारण अपना ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स बनने चालो हो जाते हैं एकने आना चालो हो जाता है जितने अच्छे से आप अपनी स्कीन को क्लीन रखेंगे उतना ही अच्छे से आपका स्कीन क्लीन रहेगा हम धूप में जाते हैं तो संरेस से अपनी स्कीन होने चालो हो जाती है कुछ नहीं करना है सिर्फ दो से तीन मिनट इसको पानी ले लेके ऐसे मसाज करना जैसे हम लोग पेस वाश करते हैं जिनका ओली है वो भी कर सकते हैं जिनके स्कीन ड्राय है वो भी कर सकते हैं मैंने आज तक कभी भी अपने नोस पे ब्लैक हेट्स नहीं देखे हैं ये रात को सूने से पहले मैं अच्छे से करके प्लेन पानी के साथ इसको क्लीन करती हूं और ठंड के दिनों में तो में लगा लेते हूं और गर्मी के दिन में मैं ऐसे ही सो जाते हूं आप देखिएगा जैसे आप ऐसे रूटीन में आप करेंगे डेली दो तीन मिनिटी लगते हैं ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है कि वह आपके सामने वीडियो बना रही हूं इसलिए सामने पोच रहे हूं ने तो मैं वाश परिसमस् zenith वाच करते हूं कोटन से भी प हुमusta प्राप संहीं उपने की जरुरत नहीं है मै आपके सामने यह सृए कर रहे हूं कि आप और दिखे कि इसका धीरे धीरे आपका स्किन कितना क्लीन होता जाता है और डेली करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इससे नहीं एक्ने भी नहीं होगा आपकी स्किन भी ग्लो करती जाएगी यह मेरा रात का रूटीन है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक सिस्क्राइब जरूर किजेगा और आप करके देखिए अच्छा लगे तो मुझे बहुत खुशी होगी थैंक यू